नमस्कार, मैं हूं Vasudev Sahu and I welcome to the world channel. Recently ICC यानी इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स सम्मेलन में Amit Shah अर्ज किए हैं सारे industry को, आप आइए और नॉर्थ ईस्ट में इन्वेस्ट कीजिए ताकि नॉर्थ ईस्ट रीजन में डेवलप आए, क्योंकि without north east contribution India को फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बनने में दिक्कत होगा। आज हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे इंडिया पर्सपेक्टिव से नॉर्थ ईस्ट रीजन हमारे लिए क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है, not only economy perspective but also defence perspective से भी। पिछले सात साल में नॉर्थ ईस्ट में काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिला है, जैसे कि दो हज़ार सात से लेकर दो हज़ार चौदह तक हर साल दंगे की वजह से तीन सौ पचासी सिविलियन की डेथ होता था और दो हज़ार उन्नीस से अब तक ओनली टू लोगों का डेथ हुआ है। ये Amit Shah जी का बयान है। अगर कोई प्लेस पर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होना है तो उस जगह पे पीस मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। पिछले कुछ महीने में लगातार देखने को मिला है चार हज़ार से ऊपर आर्म पीपल पुलिस के सामने सरेंडर कर चुके हैं। ऐसा नहीं है कि अचानक ऐसा हो गया है, इसीलिए central government and state government मिलके हर एक सरेंडर पर्सन को ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज दिए हैं फॉर रीसेटलमेंट, और इससे कई सारे लोग प्रभावित होकर पुलिस के आगे सरेंडर किए हैं। इसका फायदा भी हुआ है इस स्कीम का। और industry के लिए पीस के साथ साथ रोड कनेक्टिविटी का होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए सरकार दो हज़ार चौदह से दो हज़ार इक्कीस के बीच दो लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ तेरह करोड़ स्पेंड किया है फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप के लिए। हम पिछले दो तीन साल में कोशिश कर रहे हैं नॉर्थ ईस्ट पार्ट को डेवलप करें ताकि चाइना को काउंटर किया जा सके, बट चाइना हमसे आगे निकल गया है। आप कुछ दिन पहले ऐसे आर्टिकल पढ़े होंगे जहां पे लिखा है चाइना अरुणाचल प्रदेश में विलेज बिल्ड कर रहा है। ऐसी इंफॉर्मेशन हमको दूसरी कंट्री की खुफिया एजेंसी या सैटेलाइट इमेज के थ्रू मिलता है। ऐसी सिचुएशन में चाइना हमसे आगे है। चाइना अपना बॉर्डर एरिया के आसपास विलेज बिल्ड कर रहा है और वहाँ पे लोग भी रहते हैं। कल अगर इंडिया के साइड से कुछ भी हलचल होता है तो डायरेक्ट इन्फॉर्म इन्फॉर्म कर देंगे चाइनीज मिलिट्री को, पर इंडियन साइड ऐसा कुछ नहीं है। देखिए इसका रीजन भी है, जो भी बॉर्डर के आसपास विलेज है वो एरिया उतना डेवलप नहीं है, जिसका वजह से लोग शहर की तरफ आ रहे हैं और शहर में उनको अच्छी लाइफस्टाइल, अच्छी रोजगार, अच्छी इंटरनेट मिलता है, जिसकी वजह से वो लोग वहीं सेटल हो जा रहे हैं। और, और जो भी विलेज है इन बॉर्डर एरिया और जो भी विलेज है इन बॉर्डर एरिया उनके पास कनेक्टिविटी का इशू तो है, साथ साथ इंटरनेट का भी इशू है। कल को अगर चाइनीज आर्मी की तरफ से कुछ भी हलचल होता है और विलेज लोग किस माध्यम से इन्फॉर्म करेंगे? ना कोई इंटरनेट है, ना कोई कनेक्टिविटी है। इसलिए इंडिया को आज नीड है इंडिया बॉर्डर बॉर्डर एरिया के आसपास डेवलप करे और वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करे, ताकि बॉर्डर बॉर्डर के आसपास की एरिया में इंडिया टूरिस्ट इंटरेक्ट कर कर सके। और मेरा तो ये भी मानना है, चाइना को लेके यूएसए, फ्रांस, यूके में जिस तरह सेंटीमेंट है उसका फायदा उठा के इंडिया नॉर्थ ईस्ट एरिया खास करके अरुणाचल प्रदेश में फॉरेन इन्वेस्टर भी ला सकता है। देखते हैं आगे जाके क्या होगा, सरकार क्या करते हैं। आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया है। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और हाँ, द वर्ल्ड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। रहता हूँ, जय हिंद।